Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स यानी कि मिनिस्टर्स के एक पैनल ने गवर्नमेंट को सजेस्ट किया है कि जो MBBS course साढ़े पांच साल का होता है इसको रिड्यूस करके साढ़े चार साल का किया जाना चाहिए। इसके साथ साथ यह भी सजेस्ट किया है कि जो अभी वन ईयर की रूरल सर्विस है इसको टू इयर्स की रूरल सर्विस कंपलसरी कर देनी चाहिए, उसके बाद स्टूडेंट को एमबीबीएस की डिग्री देनी चाहिए। तो इस प्रकार का सजेशन अभी गवर्नमेंट को दिया है। अभी गवर्नमेंट इस पर विचार करेगी, लागू होगा या नहीं होगा ये तो आगे की बात है, लेकिन इन मिनिस्टर्स ने गवर्नमेंट को सजेशन भेजा है। अब इसके लिए जो साढ़े चार साल का इन्होंने कोर्स के लिए किया है उसमें तीन मॉडल सजेस्ट किए हैं। फर्स्ट के मॉडल में उन्होंने यह बताया है कि जो एमबीबीएस का कोर्स साढ़े चार साल का हो उसमें चार साल की स्टडी हो और छह महीने की इंटर्नशिप हो। जो चार साल की स्टडी होगी उसमें फर्स्ट ईयर में स्टूडेंट एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट की स्टडी करेंगे। इसके बाद में वन एंड हाफ इयर्स जो नेक्स्ट में होगा उसमें वो सर्जरी, पीडियाट्रिक्स, एनेथेसियालॉजी, मेडिसिन्स इस प्रकार के सब्जेक्ट की वो स्टडी करेंगे सेकंड ईयर में, जो डेढ़ साल का होगा। इसके बाद में जो remaining one and half years का जो सिलेबस होगा चार साल के लिए, आ, उसके अंदर डेढ़ साल के उस सिलेबस में जो स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट हैं जैसे सर्जरी हो गया, ओबीजी हो गया, पीडियाट्रिक्स हो गया, जनरल मेडिसिन के कोर्स हो, सब्जेक्ट हो गए, तो इस प्रकार के सब्जेक्ट पढ़ाए जाने चाहिए। तो इस प्रकार से ये सजेस्ट किया है। उसके बाद में जो इंटर्नशिप है वो एक साल की जगह रिड्यूस करके छह महीने की होनी चाहिए। तो पहला मॉडल तो ये सजेस्ट किया है। दूसरा मॉडल उन्होंने ये सजेस्ट किया है कि चार साल का MBBS course हो, उसके बाद में इंटर्नशिप की बजाय उनका जो एग्जाम है वो एग्जाम ले लिया जाए और उनकी एलिजिबिलिटी के मुताबिक, उनके सब्जेक्ट और मेरिट के मुताबिक, जो उनकी चॉइस है और मेरिट के मुताबिक उनको पीजी कोर्स करवा दिया जाए। इसके बाद में तीसरा मॉडल उन्होंने ये सजेस्ट किया है कि एडमिशन के टाइम में ही उनका ऐसा सिलेक्शन किया जाए जिसमें एमएस एमडी के लिए चार साल का एमबीबीएस और दो साल का पीजी कोर्स करवा के उसके बाद में उनको रूरल सर्विस करवा के डिग्री दे दी जाए। तो इस प्रकार के ये तीन मॉडल सजेस्ट किए हैं। अभी आप क्या इनमें फायदा या नुकसान मानते हैं ये तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, लेकिन मैं मानता हूं कि इसमें स्टूडेंट को नुकसान ही होगा। नुकसान ये होगा कि जहां साढ़े पांच साल का भी कोर्स स्टूडेंट के लिए कम पड़ता है, वहां साढ़े चार साल या चार साल में वो एमबीबीएस का कोर्स पूरा कर पाना उनके लिए मुश्किल होगा, उनको सीखने के लिए कम मिलेगा।
जहां एक साल की इंटर्नशिप होती है, स्टूडेंट को सीनियर डॉक्टर्स के साथ में हॉस्पिटल में सीखने का मौका मिलता है, वो छह महीने में नहीं सीख पाएंगे और इंटर्नशिप अगर बिल्कुल खत्म कर दी जाएगी तो इनका प्रैक्टिकल नॉलेज तो होगा ही नहीं। तो ये इंटर्नशिप स्टूडेंट के लिए बहुत ही जरूरी है और ये कम से कम एक साल इंटर्नशिप तो होनी ही चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट को सीखने का मौका तभी मिलेगा जो अपने सीनियर डॉक्टर्स के साथ में वो प्रैक्टिस कर पाएगा, हॉस्पिटल में ड्यूटी दे पाएगा, तभी उसको सीखने के लिए अच्छा मौका मिलेगा। तीसरी बात यह है कि जो इतना सारा सिलेबस है, इतना सारा कोर्स है, वो ऑलरेडी 54 मंथ की बजाय एमसीआई ने, जो पहले एमसीआई काम करता था एनएमसी की जगह, उसने रिड्यूस करके 50 मंथ्स कर दिया था, तो वो भी पहले रिड्यूस हो चुका है। तो स्टूडेंट के लिए सीखने के लिए मौका कम मिलता है। हालांकि फर्स्ट स्टेज में स्टूडेंट को ऐसा लगता है कि ये कोर्स कम होना चाहिए, लेकिन जब बाद में वो कोर्स करते जाता है, सीखते जाता है और लास्ट ईयर में जब ये होता है तब उसको ऐसे लगता है कि ये भी कोर्स मेरा कम है, मेरे को और सीखने का मौका मिले और हॉस्पिटल में सीखने का मौका मिले, इंटर्नशिप थोड़ी ज्यादा होनी चाहिए। तो इस प्रकार का वो जब कोर्स पूरा करता है तब ये उसके ख्याल आते हैं। तो अच्छा डॉक्टर बनने के लिए उसको अच्छी सिखलाई, अच्छी इंटर्नशिप की, अच्छे सीनियर डॉक्टर्स के साथ में काम करने का मौका मिलना चाहिए। तो ये एक सजेस्ट किया हुआ जो टॉपिक था वो मैंने आपके साथ में शेयर किया है। अभी आपके इसके बारे में आपके क्या कमेंट्स हैं आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। मैंने मेरे सुझाव आपको बता दिए हैं। इस प्रकार की अपडेट्स मैं आपके लिए लेके आता रहता हूं, यूजी के लिए, पीजी के लिए, काउंसलिंग के बारे में, स्टडी के बारे में मोटिवेशन वीडियो मैं लाता रहता हूं। नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ में मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए लेता हूं आपसे विदा। जय हिंद।